आपके लिए बताने वाला हूँ GST में ऐसी कौन सी चीज़ हैं जो सस्ती हो जाएंगी और कौन सी ऐसी चीज़ हैं जो महंगी हो जाएंगी एक जुलाई से देज बर में GST मतलब कि Goods and Service Tax लागू होने वाला है GST बिल लागू होने के बाद कई ऐसे सामाने जो बेयर सस्ते हो जाएंगे रोजमर्णा की कई चीज़ें ऐसी हैं जो काभी सस्ती हो जाएंगी GST यानि Goods and Service Tax इसका मतलब है एक समान पूरे देश में सिर्फ एक ही टेक्स लगेगा अब तक मैं आपके लिए बताओं अब तक जो है हर चीज़ पे कम से कम 18 टेक्स लगते थे लेकिन अब GST लागू होने के बाद सिर्फ एक ही टेक्स लगेगा इसे बेचने वाला और खड़िदने वाला GST के दाएरे में होगा और जितने भी टेक्स है, सेल टेक्स, सर्विश टेक्स, वो सारे टेक्स जो आँगो खतम हो जाएंगे और एक जुलाई 72 से सिर्फ और सिर्फ एक ही टेक्स लागू हो जाएगा तो फ्रेंस मैं आपको वो चीज़ें बताऊं जो GST से मुक्त रखी गई है और सस्ती होने वाली है ये चीज़ें हमाई रोजमर्रा की चीज़ें हैं इन पे पहले जो 17-18 टेक्स लगते थे वो टेक्स सारे खतम हो जाएंगे और GST भी इन पे नहीं लगेगा ये चीज़ें हैं फुला आटा है मैंदा बेशन अनाज दाले फल सबजी दूद दई लसी पनीर फूजा सामिकरी खजूर का गोड नमक बच्चों की किताब कॉंबी ये सब चीज़ें कावी सस्ती हो जाएंगे इन पे पूरवी टेक्स नहीं लगेगा ऐसे ही आपके कुछ जीज़ें हैं उनके बारे मैं आपके लिए बदाऊं जैसे की चाय पत्ती चीनी और भी के बोने दाने रुपाइंड खादी तेल काजू किसमीस पीडियस कैरोसीन एलपीजी गैस पांस और पे तके जूते चपल एग अरबेके रेडिमेड कपड़े अ लिएगी हो जाएंगी तो फ्रेंस मैं बताता हूँ छीरों हिस्तों में रखा गया है dobry परसेन टेक्स, daylight और 28 परसेन टेक्स तो मैं अपके लिए बता हूँ जीन चीजों परoken टेक्स लगता था Justin Product ऑब 15 टेक्स लगेगब आठ परसन जो टेक्स था वुस्त सस्ता हो जाएगा वो यह चीज़ें हमें सस्ती मिलेंगी जैसे कि घी है फूड है बादाम है छत्री मॉबाइल अचार मुरबा चटनी इन पर 12% टेक्स लगेगा और जिन चीज़ों पर 18% टेक्स लग रहा है यह वो चीज़ें जिन पर पहल चीज़ें कार है बाइक है पान मसाला बीडी सेग्रेट प्रिंट मेकप यह चीज़ें अक्षाइट प्रजेंट के धायरे में अब आएगी तो फ्रेंस पादी आजी चीज़ें जो सस्ती होने वाली है